अगर तुम्हें ये जॉब चाहिए तो तुम्हें मुझे ये पेन बेचना होगा।
ये
हाँ, ये पेन.
लेकिन ये तो मार्कर है।
Okay, then sell me the marker.
Okay so ma'am, आपको इस मार्कर की ज़रूरत है?
नहीं, मुझे अब इस मार्कर की कोई ज़रूरत नहीं है,
ओके, तो मैं आपको ये मार्कर क्यों बेचूं जब आपको इसकी ज़रूरत ही नहीं है?
क्योंकि मैं देखना चाहती हूँ कि तुम्हारे अंदर सेल्स स्किल्स कैसी है, है भी या नहीं।
पर मैम, मैं आपको वो चीज़ बेचूं ही क्यों जिसकी आपको ज़रूरत नहीं है? मैं क्यों आप पर अपना टाइम और एनर्जी वेस्ट करूं जब आपको वो चीज़ चाहिए ही नहीं?
देखो, तुम्हारा ना इंटरव्यू चल रहा है, तो तुम्हें ये मार्कर मुझे बेचना ही पड़ेगा।
माना कि मैम मेरा इंटरव्यू चल रहा है, पर मैं कस्टमर को वो चीज़ बेचूंगा ही नहीं जिसे उसको उस चीज़ की ज़रूरत ही ना हो।
तो फिर क्या करोगे? ऐसा तो तुम्हें जॉब नहीं मिलेगी।
मैम, अगर आप ऐसा एम्प्लॉय देख रही हो जो कस्टमर को वो चीज़ बेचे जिसे उसकी ज़रूरत ही ना हो, सॉरी, फिर तो आप गलत इंटरव्यू ले रहे हैं।
ऐसा क्यों बोल रहे हो?
ऐसा इसलिए मैम, मान लो मैं आपको ये मार्कर बेच भी दूँ, पर मैं इस मार्कर से ज़्यादा प्रॉफिट नहीं कमा सकता, इसलिए क्योंकि ये मार्कर मैं आपको ज़बरदस्ती बेच रहा हूँ। दूसरी बात, कोई भी कस्टमर किसी को एक चीज़ कितनी बार बेच सकता है? एक बार, दो बार, तीन बार, इससे ज़्यादा नहीं। सेल्स का सबसे पहला काम ये जानना है कि कस्टमर को चाहिए क्या। उसके बाद मैं उन्हें ऑप्शन दिखाऊंगा। इसका मतलब ये नहीं कि कोई ऐसी देखने आया है और हम उन्हें फ्रीज दिखाएं, ये कहकर भाई कि ठंडा तो दोनों ही करता है। इस तरह तो कस्टमर हमारी दुकान पे कभी नहीं आने वाला। सेल्समैन का सबसे पहला काम है कस्टमर का भरोसा जीतना, ताकि वो बार बार हमारे पास आए। और ये सब बेचने तक का ही नहीं, अगर बेचने के बाद भी कोई प्रॉब्लम आए तो हमारा फ़र्ज है कि हम उन्हें ए वन सर्विस दें। ये नहीं कि बेच दिया अब हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं। मैम, हमारी सबसे बड़ी कमी यह है कि हम सेल्स के बाद कस्टमर को अच्छी सर्विस नहीं देते। मुझे कस्टमर का दिल जीतना है। अगर मैंने कस्टमर का दिल जीत लिया तो मैम मैं आपका दिल अपने आप जीत लूँगा। और वैसे भी मेरी सैलरी सेल्स करने पर मिलेगी, ये मार्कर आपको बेचने से नहीं है।
हो गया तुम्हारा?
जी, क्या मैं अब जा सकता हूँ?
अरे ऐसे कैसे जा सकते हो? तुम्हें क्या लग रहा है तुम इतना कुछ बोल दोगे और मैं तुम्हें ऐसे ही जाने दूंगी?
मतलब
मतलब ये कि पहली बार कोई इतना अच्छा सेल्स पर्सन मिला है, उसको बिना ज्वाइनिंग लेटर लिए जाने दूं?
क्या ज्वाइनिंग लेटर? क्या आप सच कह रही है?
हाँ, सच कह रही हूँ। और तुम्हें पता है, आज तक ना मैंने बहुत सारे लोगों का इंटरव्यू लिया है, और जो भी लोग इंटरव्यू देने आते हैं ना, वो लोग उतना ही करते हैं जितना हम उन लोगों का करने के लिए बोलते हैं। तुम पहले ऐसे इंसान हो जिसने वो किया जो सही था, ना कि वो किया जो बोला गया था।
जी, मेरी शुरू से आदत है लोगों से अलग करने की।
Very good, and you will hire, और ज्वाइनिंग लेटर आपको रिसेप्शन में मिल जाएगा।
Thank you so much ma'am.